हेलो रादे रादे आप सबी का मारे चनल में बहुत बहुत स्वागत है सावन की आप सबी को हार्दिक सुपकामना है मेरे परिवार की ओर से और भगवान शिव का ये महीना है इस महीने में भगवान शिव की अरादना की जाती है तो सुबा साम तो आप सब पूजा करते ही हो होंगे उसके साथ मैं आप सब के साथ एक खास उपाई सीर कर रही हूं अगर आप भगवान शिभ के भकते हैं तो सुपाई को जरूर किजिएगा और अगर आपके मन में कोई बिसे här स्पाई को और आप करते हैं तो मैं देखे भगवान तो नहीं हूं लेकिन ये उपाई हमने खुदने किया है, तो अपने ऊपर जो किया होता है उसका प्रभाविः हमें पता होता है तो ये उपाई जो मैं आप लोगों के साथ सेर कर रहे हूँ ये बहुत साना प्रभाव साली है, मतलब अगर आप इसको सवा महने तक अगर इस उपाय को आप कर लोगे ना तो इसके बहुत अच्छी रेसल्ट आपको मिलेंगे लेकिन करना कैसे है इस बात को आप थोड़ा ध्यान से सुनिएगा आपको लेना है एक इत्र तो मैंने यहाँ पर रोज वाला इत्र लिया है आपके पास जो भी इत्र हो जिसकी खुस्पू आपको पसंद हो उस इत्र को आप ले सकते हैं और उसका उपर का कैब होता है उसको निकाल कर ली थोड़ा सा इत्र घगवान शिवलिंग के उपर इस तरह यहाँ है। इत्र डालते ना है कि जब आप इस इत्र को उपाय करे ना तो आपको पूरे घर में इसी चाहिए थोड़ा से डाल दία आप चलि करते हूं सब्रोगाई को आपको क्या तो किए तो यह ना खरोगला है इसे ध्यार लगे लें अगर सिबलिंग जैसे कि हमारे सिबलिंग बहुत चोटे है तो जलहनी में रखकर उनकी मसाज नहीं उपाती है डर लगता है गिर ना जाए तो आप अपने हाथों की हातेली में इस तरह से देखे सिबलिंग को रखे और अच्छे से धीरे धीरे हातों पर हलकी हलकी हातों से मसाज करनी है कैसे करनी है जिसे कि आपका छोटा सा बीबी होता है चोटा सा बच्चा होता है जिसकी आप मसाज करते हैं बहुत धीरे धीरे हातों से ताकि उसको फाइदा भी हो और उसको लगेगी भी नहीं तो ऐसे ही भाव से आपको कर ली है तो ये मसाज आप कम से कम 5 मिनट, 10 मिनट या 15 मिनट भी आप कर सकते हैं जितना देखिए आपके पास टाइम हो इस तरह ऐसे करना है और ध्यान रखे कि मसाज करते समय अंगूटे का प्रयोग आपको बिल्कुल भी नहीं करना है अंगूटे का प्रयोग आप बिल्कुल भी ना करें और फिर दीरे दीरे हातों से मसाज करें मैंने अपनी अंगूटिया नहीं उतारी थी क्योंकि ऐसी दोनों तीनों अंगूटिया ऐसी हैं जिसको मैं बार बार नहीं उतार सकती हूँ तो मैं हतेली पर भगवानशिप की सिव को जो है ना इस तरह सिवलिंग को रख लेती हूँ तीरे दीरे हातों से मसाज करती हूँ कम से कम पांच मिनट आपको जरूर करनी है और जाना से जाना आप 15 मिनट तक जो है ना इस मसाज को कर सकते हैं मसाज करते समय आपको क्या करना है आप चाहें तो महा मिर्तुन जय की मंतर का जाब कर सकते हैं आप चाहें तो नमश्यवाय की मंतर का जाब कर सकते हैं तो जाब आपको जो है ना सरूल करना है और हाँ मसाज करते समय घर गरस्ति की सारी चीज़े बूल जाना बिल्कुल भी दिमाग में मतला ना कि ये काम पड़ा हुआ है वो काम पड़ा हुआ है मगन होकर जो है ना इस तरह से आपको भगवान की मसाज करनी है जैसे कि मैंने आपको वीडियो में दिखाया है और ये हैं हमारे नर्मदे सवर जिनके अगर ध्यान से अगर उनको देखा जाए ना तो इनकी एक एक नस जो है ना देखती है एक तुम हरी कलर की नस जो है ना देखती है इसके बाद आपको जलहरी पर भी जो है इस तरह से इतरी की ही मसाज करनी है और सर्प पर और जलहरी पर अच्छे से हलकी हलकी हाथों पर आप मसाज करें अंगूटे का प्रियोग बिल्कुल भी ना करें मेरा कई बार गलती से लग जाता है लेकिन ध्यान रखें आपको बिल्कुल भी यूज नहीं करना है मैं यूज हो जाता है मुझसे मैं कई पार सोसती हूँ कि यूज ना हो फिर भी काम करते करते ना अंगूटा मेरा लगे जाता है लेकिन आप कोसिस करना क्योंकि कलत रहा मैं कभी किसी को भी नहीं बताती आप कोसिस करना कि आपका ना लगे और इत्र की मसाज करने के बाद अब मैं ये बता रही हूँ कि किस समय आपको करना है तो ये सही समय होता है साम को करने में तो साम को प्रदोस काल में आप इस तरह से इत्र की अगर मसाज करते हैं तो ये आपके लिए बहुत लाबकारी है और समय आपको थोड़ा सा निश्चित करना है समय कैसे निश्चित करना है जैसे कि अगर आप साड़े छे बजे करते हैं तो आपको ये मसाज साड़े छे बजे ही रोज महीने वर्टा करनी है ऐसा नहीं है कि एक दिन आपने छे बजे कर ली फिर दूसरे दिन साथ वज़े कर ली फिर आट वज़े कर ली ऐसा नहीं करना है एक निष्चे समय पर करना है तो आपको ये थोड़ा सा ध्यान रखना होगा कि एक निष्चे समय जिस समय आप करते हैं उसी समय जो है भगवान की इस तरह से आप मसाज करें बहुत नहीं करूंगी बहुत फाइदा होता है इस मसाज करने से और इसके बहुत जाना अच्छे रिजल्ट हैं मतलब आप जो है ना एक दम भक्ती में डूप चाते हो जब अन्नमस्च्वाय का मन्त में जब मन में जब करते हैं और हातों से मसाज कर रहे हैं तो ये बहुत हो तो इस उपाई को ज़रूर कीजेगा बहुत फाइदेबंद होता है आज के लिए तना ही नएस वीडियो में लेंगे रादे रादे